नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। वैज्ञानिकों ने स्टेम सेल्स का उपयोग करके कृत्रिम भ्रूण विकसित किए हैं। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने भारत-अफ्रीका व्यापार में हुई प्रगति को रेखांकित किया। तमिलनाडु के राज्यपाल ने मंत्रियों के विभागों में फेरबदल करने के राज्य सरकार के अनुरोध को अस्वीकार कर दिया। G-20 के नीति पत्र में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स बैटरियों में उपयोग किए जाने वाले खनिजों की पुनर्चक्रण क्षमता के लिए वैश्विक निधि का प्रस्ताव प्रस्तुत किया। GSTN को अकाउंट एग्रीगेटर के माध्यम से व्यापार प्राप्य बट्टा प्रणाली यानी TReDS के साथ एकीकृत करने पर विचार किया जा रहा है। और विश्व बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक सब्सिडी जलवायु परिवर्तन से लड़ने में मदद नहीं करती। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। इस अंक की सबसे पहली खबर पेपर थ्री के टॉपिक विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित है। वैज्ञानिकों ने स्टेम सेल्स का उपयोग करके कृत्रिम भ्रूण विकसित किए हैं। ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका के वैज्ञानिकों की एक टीम ने इन विट्रो फर्टिलाइजेशन एवं मानव प्रजनन के क्षेत्र में बड़ी सफलता हासिल की है। इन वैज्ञानिकों ने स्टेम सेल्स का उपयोग करके विश्व के पहले कृत्रिम मानव भ्रूण जैसी संरचनाओं का विकास किया है। ये भ्रूण मानव विकास के प्रारंभिक चरणों के प्राकृतिक भ्रूणों के समान प्रतीत होते हैं। हालांकि इन कृत्रिम मानव भ्रूण जैसी संरचनाओं में धड़कते हृदय या मस्तिष्क के विकास का अभाव है, लेकिन इनमें ऐसी कोशिकाएं जरूर हैं जो गर्भनाल, अंडपीत कोश और भ्रूण का रूप ले सकती हैं। अब ये कृत्रिम भ्रूण जो विकसित किए गए हैं, इस उपलब्धि का महत्व ये है कि इससे आनुवंशिक विकारों के प्रभावों को समझने तथा बार-बार होने वाले गर्भपात यानी मिसकैरेजेस के जैविक कारणों को जानने में मदद मिलेगी। कथित तौर पर मानव भ्रूण के निर्माण के लिए अंडाणुओं या शुक्राणुओं की आवश्यकता नहीं होगी। स्टेम सेल्स के बारे में ये कहा जाता है कि ये आधार कोशिकाएं हैं जिनमें शरीर की विशेष प्रकार की कोशिकाओं के रूप में विकसित होने की अद्वितीय क्षमता होती है। स्टेम सेल्स शरीर के विकास के साथ नई कोशिकाएं प्रदान करती हैं और साथ ही ये क्षतिग्रस्त या फिर नष्ट हो चुकी विशेष कोशिकाओं की जगह लेती जाती हैं। स्टेम सेल्स की दो अनूठी विशेषताएं होती हैं। ये नई कोशिकाओं के निर्माण के लिए बार-बार विभाजित हो सकती हैं और जैसे ही ये विभाजित होती हैं ये अन्य प्रकार की ऐसी कोशिकाओं में परिवर्तित हो सकती हैं या शरीर का निर्माण करती हैं। स्टेम सेल्स के प्रकारों की अगर हम बात करें तो एक होता है भ्रूणीय स्टेम सेल्स, दूसरा होता है वयस्क स्टेम सेल्स और तीसरा है इंड्यूस्ड प्लुरिपोटेंट स्टेम सेल्स। तो भ्रूणीय स्टेम सेल्स जो हैं ये कोशिकाएं भ्रूण के ब्लास्टोसिस्ट चरण के दौरान बनती हैं। ये प्लुरिपोटेंट हैं लेकिन गर्भनाल जैसी अतिरिक्त भ्रूणीय कोशिकाओं के विकास में योगदान नहीं करती हैं। वयस्क स्टेम सेल्स कोशिकाएं विशिष्ट ऊतकों में पाई जाती हैं। ये केवल इन्हीं ऊतकों की कोशिकाओं की मरम्मत और निर्माण करती हैं। इसके अलावा इंड्यूस्ड प्लुरिपोटेंट स्टेम सेल्स की अगर हम बात करें तो इनका निर्माण भ्रूणीय स्टेम सेल्स के साथ वयस्क स्टेम सेल्स के सम्मिश्रण से होता है। ये चिकित्सकीय उपचार में मदद करती हैं।
और आइए बात करते हैं भारत के द्विपक्षीय संबंधों की। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने भारत अफ्रीका व्यापार में हुई प्रगति को रेखांकित किया। केंद्रीय मंत्री ने भारत अफ्रीका समृद्धि साझेदारी पर 18वें सीआईआई एग्जिम बैंक कॉन्क्लेव में दोनों पक्षों के द्विपक्षीय व्यापार में हुई प्रगति का विवरण दिया। वित्त वर्ष 2022-23 में अफ्रीका के साथ भारत का द्विपक्षीय व्यापार नौ दशमलव दो छह प्रतिशत बढ़कर लगभग 100 बिलियन डॉलर हो गया था। भारत का लक्ष्य 2030 तक व्यापार की मात्रा को दोगुना करके 200 बिलियन अमेरिकी डॉलर करना है। भारत अफ्रीका द्विपक्षीय व्यापार संतुलन की स्थिति में है। वित्त वर्ष 2022-23 में इक्यावन दशमलव दो बिलियन अमेरिकी डॉलर का निर्यात किया गया और छियालीस दशमलव छह पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर का आयात हुआ। भारत अफ्रीका साझेदारी की अगर हम बात करें तो दोनों पक्षों के बीच साझेदारी का इतिहास लंबा रहा है। 1920 के दशक की शुरुआत से ही भारत और अफ्रीका के बीच एकजुटता और राजनीतिक संपर्क रहे हैं। ये वो काल था जब भारत और अफ्रीकी देश औपनिवेशिक शासन और उनके द्वारा किए जा रहे दमन के खिलाफ लड़ रहे थे। हालांकि अफ्रीका के साथ भारत की आर्थिक साझेदारी 2000 के दशक की शुरुआत से तेजी से बढ़नी शुरू हुई थी। भारत के लिए अफ्रीका का महत्व इसलिए भी है क्योंकि अफ्रीका के पास प्रचुर मात्रा में खनिज, तेल और प्राकृतिक गैस के भंडार हैं। ये भंडार भारत की ऊर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करने में मदद कर सकते हैं। अफ्रीका, विशेष रूप से हॉर्न ऑफ अफ्रीका, भारत की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी की स्थायी सदस्यता प्राप्त करने की भारत की महत्वाकांक्षा में अफ्रीकी देशों का समर्थन महत्वपूर्ण हो जाता है। भारत द्वारा अफ्रीका में शुरू की गई विकास संबंधी पहलें। अफ्रीका के 27 अल्प विकसित देश गैर पारस्परिक आधार पर शुल्क मुक्त टैरिफ वरीयता से लाभान्वित हो रहे हैं। भारत अफ्रीकी देशों को रेलवे लाइनों के निर्माण, विद्युतीकरण परियोजनाओं, कृषि मशीनीकरण आदि के लिए रियायती लाइन ऑफ क्रेडिट प्रदान करता है। कई अफ्रीकी देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में भाग ले रहे हैं। ई विद्या भारती, ई आरोग्य भारती, वैक्सीन मैत्री जैसी पहलें आरंभ की गई हैं। तमिलनाडु के राज्यपाल ने मंत्रियों के विभागों में फेरबदल करने के राज्य सरकार के अनुरोध को अस्वीकार कर दिया है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ एक के अनुसार मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की सलाह पर की जाएगी। हालांकि राज्यों की ये शिकायत रही है कि राज्यपाल की कई कार्रवाइयां उनके प्रशासन में हस्तक्षेप जैसी होती हैं और ये संघवाद की अवधारणा के खिलाफ है। राज्यपाल राज्य कार्यपालिका का प्रमुख होता है। वो केंद्र सरकार के एजेंट की तरह कार्य करता है और उसके पास कई शक्तियां होती हैं, जैसे कि कार्यकारी शक्ति के तौर पर वो राज्य के मुख्यमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करता है। न्यायिक शक्ति के तहत राज्यपाल राज्य के कानूनों के तहत दी गई सजाओं के संबंध में क्षमा, परिहार, लघुकरण की शक्ति का उपयोग कर सकता है। विधायी शक्ति के तहत वो आपात स्थिति में अध्यादेश जारी कर सकता है। हालांकि राज्यपाल द्वारा शक्तियों के दुरुपयोग के कई अन्य मामले भी देखने को मिलते हैं। इनमें से कुछ मामले हैं राज्यपाल की राजनीतिक पृष्ठभूमि।
ये उनकी कार्रवाइयों को कथित रूप से पक्षपातपूर्ण बनाती है। इसके अलावा निर्वाचित सरकार और नियुक्त राज्यपाल के बीच समन्वय का अभाव देखने को मिलता है। अनुच्छेद 200 के तहत राज्यपाल राज्य विधायिका द्वारा पारित विधेयकों को बार बार राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित करते हैं और इस कारण राज्यपाल और सरकार के बीच अविश्वास पैदा होता है। राज्यपाल राज्य विधायिका द्वारा पारित विधेयकों पर अपनी सहमति देने में देरी करते हैं। राज्यपाल राज्य सरकार द्वारा विविध पदों पर नियुक्ति के लिए की गई नामों की सिफारिशों को अस्वीकार कर देता है। राज्यपाल और राज्य सरकारों के बीच संबंधों को बेहतर बनाने के लिए पूर्व में गठित कई समितियों और आयोगों ने अपने अपने सुझाव दिए हैं। उदाहरण के लिए राजमन्नार आयोग, पुंछी आयोग, सरकारिया आयोग और वेंकट चलैया आयोग। अगला टॉपिक EV बैटरी से संबंधित है। G-20 के नीति पत्र में EV बैटरियों में उपयोग किए जाने वाले खनिजों की पुनर्चक्रण क्षमता के लिए वैश्विक निधि का प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया है। नीति पत्र की प्रमुख विशेषताएं EV बैटरी की एक लचीली मूल्य श्रृंखला का निर्माण करना है। इससे ये पता चलता है कि बैटरी पुनर्चक्रण अभी अपनी प्रारंभिक अवस्था में है। इसमें कई चुनौतियां व्याप्त हैं, जैसे कि पुनर्चक्रण की उच्च लागत, पुनर्प्राप्त सामग्रियों की कम मात्रा और प्रौद्योगिकी का अभाव। इसमें विश्व स्तर पर पुनर्चक्रण सुविधा केंद्रों को प्रोत्साहित करने के लिए एक केंद्रीय कोष के गठन का भी आह्वान किया गया है। ये EV बैटरियों के अनुपयोगी हो जाने के बाद उनके पुनर्चक्रण के लिए एक व्यापक दृष्टिकोण का समर्थन करता है। इसका उद्देश्य लिथियम, कोबाल्ट, निकेल और ग्रेफाइट जैसे खनिजों की बढ़ती मांग को पूरा करना है। ईवीज को अक्सर उनकी संधारणीयता और पर्यावरण के प्रति अनुकूलन के साथ जोड़ा जाता है। हालांकि आलोचकों का ये मानना है कि उत्सर्जन संबंधी लाभों को अक्सर बढ़ा चढ़ाकर बताया जाता है, क्योंकि इसमें बैटरी प्रबंधन संबंधी चुनौतियों को अनदेखा कर दिया जाता है। भारत में 2022 से 30 की अवधि में सभी खंडों में लिथियम आयन बैटरी की कुल क्षमता लगभग 600 बेस केस तक पहुंचने का अनुमान है। बैटरी अपशिष्ट प्रबंधन अधिनियम 2022 के तहत उत्पादकों को बैटरी के लिए विस्तारित उत्पादक उत्तरदायित्व यानी EPR का अनुपालन करना जरूरी है। इसके तहत वे बाजार में लाए गए उत्पादों का संग्रहण और पुनर्चक्रण सुनिश्चित करते हैं। हालांकि पुनर्चक्रण में कई चुनौतियां मौजूद हैं, जैसे कि उच्च पूंजी लागत, पुनर्चक्रण प्रकृति में पर्यावरण के अनुकूल नहीं है, उच्च तापमान और परिष्कृत मशीनरी की आवश्यकता होती है, बैटरी के लिए डिजिटल आइडेंटिफायर्स की कमी है और इसीलिए बैटरी पुनर्चक्रण को मजबूत करने के लिए कई उपायों पर बल दिया गया है, जैसे कि बैटरी के EOL यानी एंड ऑफ लाइफ या फिर अनुपयोगी हो जाने से जुड़े डेटा को मानकीकृत करना, कुशल बैटरी ट्रैकिंग तंत्र के लिए प्रभावी नियम बनाना, बैटरी के एंड ऑफ लाइफ के बाद उसके लिए कौन जिम्मेदार है इसकी एक स्पष्ट परिभाषा बनाना, न्यूनतम निपटान के साथ ईवीज और उसके घटकों का सुरक्षित पुनर्चक्रण सुनिश्चित करने के लिए मानक निर्धारित करना। GSTN को अकाउंट एग्रीगेटर के माध्यम से व्यापार प्राप्य बट्टा प्रणाली के साथ एकीकृत करने पर विचार किया जा रहा है। सरकार और आरबीआई अकाउंट एग्रीगेटर्स के माध्यम से GSTN को TReDS के साथ एकीकृत करने पर विचार कर रहे हैं। इसका उद्देश्य एमएसएमई इनवॉइस दावों की प्रत्यक्ष स्वीकृति को सक्षम करना और कर अनुपालन में सुधार करना है। फाइनेंसर्स जीएसटी प्लेटफॉर्म के जरिए इनवॉइस की प्रामाणिकता को लेकर अधिक आश्वस्त होंगे और इस वजह से ऋण तेजी से स्वीकृत किए जा सकेंगे। TReDS की शुरुआत भारतीय रिजर्व बैंक ने 2014 में की थी। ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों के व्यापार प्राप्तियों के वित्त पोषण या बट्टे की सुविधा प्रदान करता है। अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क आरबीआई द्वारा विनियमित एक इकाई है। इसे एनबीएफसी ए लाइसेंस प्राप्त है। इस प्रणाली में कोई व्यक्ति एक वित्तीय संस्थान में सुरक्षित और डिजिटल रूप से अपनी जानकारी तक पहुँच प्राप्त कर सकता है। साथ ही इस जानकारी को अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क में किसी अन्य विनियमित वित्तीय संस्थान के साथ भी साझा कर सकता है। ये उपयोगकर्ताओं की सहमति के आधार पर अलग अलग वित्तीय संस्थानों के बीच लेन देन से संबंधित डेटा या बैंक विवरण साझा करने की अनुमति देता है। अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क दो प्रमुख सेवाओं जैसे कि ऋण तक पहुँच और धन के प्रबंधन तक पहुँच को आसान बनाने में सहायता प्रदान करता है। वर्तमान में सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों के 23 बैंक अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क के अंतर्गत शामिल हैं। अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क वर्ष 2021 में बनाया गया था। इसे वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की एक पहल पर निर्मित किया गया था। इसका सृजन आरबीआई, सेबी, इरडा और पीएफआरडीए जैसे विनियामकों द्वारा एक अंतर विनियामकीय निर्णय के माध्यम से किया गया है। अकाउंट एग्रीगेटर किसी व्यक्ति को उसके व्यक्तिगत वित्तीय डेटा पर नियंत्रण प्रदान करके उसे सशक्त बनाता है। इससे ये डेटा सुरक्षित रहता है। अकाउंट एग्रीगेटर बेसिकली डेटा साझा करने की सहमति देते हैं। ओपन एपीआईज के माध्यम से डेटा के लिए अनुरोध कर सकते हैं। इसके अलावा एफआईयू के पास डेटा प्रवाह के लिए इंपॉर्टेंट है। ये एक छोर से दूसरे छोर तक कूट भाषा का उपयोग त्रुटिहीन और डिजिटल रूप से हस्ताक्षर किए हुए तथा वास्तविक समय पर सूचना भेजती है। इसमें वित्तीय सूचना प्रदाता हैं बैंक या एनबीएफसी, म्यूचुअल फंड हाउस, बीमा प्रदाता, इनवॉइस या टैक्स प्लेटफॉर्म। इसके अलावा वित्तीय सूचनाओं के उपयोगकर्ता हैं नकद प्रवाह आधारित ऋण यानी बैंक, जिसमें कि बैंक या एनबीएफसी शामिल हैं, व्यक्तिगत वित्त प्रबंधन, इसके अलावा धन प्रबंधन और रोबो सलाहकार। विश्व बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक सब्सिडी जलवायु परिवर्तन से लड़ने में मदद नहीं करती। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि कृषि, मत्स्यन और जीवाश्म ईंधन क्षेत्रकों को अप्रभावी रूप से सब्सिडी देने के नकारात्मक परिणामों पर प्रकाश डाला गया है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इन क्षेत्रकों को अप्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष रूप से कई ट्रिलियन डॉलर की सब्सिडी प्रदान की जा रही है। बदले में ये क्षेत्रक जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक प्रभावों को बढ़ा रहे हैं। ये सब्सिडीज वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद के लगभग आठ प्रतिशत से ज्यादा है। क्षेत्रों और देशों में सब्सिडीज का वितरण अत्यधिक विषम और असमान है। इन सब्सिडी का प्रभाव ये पड़ता है कि कृषि सब्सिडी प्रतिवर्ष 2.2 मिलियन हेक्टेयर वनों के नुकसान या वैश्विक वनोन्मूलन के 14 प्रतिशत के लिए जिम्मेदार है। इन सब्सिडीज की वजह से जीवाश्म ईंधन का लगातार बढ़ रहा उपयोग कहीं न कहीं सब्सिडी द्वारा प्रोत्साहित है। इन सब्सिडीज की वजह से जीवाश्म ईंधन का लगातार उपयोग बढ़ रहा है। ये सब्सिडी प्रेरित ही है। ये सब्सिडी से और ज्यादा प्रोत्साहित होते हैं। ये लगातार बढ़ते वायु प्रदूषण से प्रतिवर्ष होने वाली सात मिलियन असमय मौतों का एक प्रमुख कारण है। इसके अलावा मत्स्यन के लिए प्रतिवर्ष 35 बिलियन डॉलर से ज्यादा की सब्सिडी दी जा रही है और इस वजह से मछलियों के भंडार में कमी आ रही है और मछली पकड़ने वाले बड़े जहाजों की संख्या बढ़ती जा रही है। इससे मत्स्य क्षेत्र की लाभप्रदता कम होती जा रही है। सफल सब्सिडी सुधारों के लिए मार्गदर्शक सिद्धांतों की अगर हम बात करें तो इसमें लोक स्वीकृति का निर्माण करना और विश्वसनीयता में कमी को दूर करना होगा। साथ ही प्रभावशीलता में सुधार लाने और सुधार की लागत कम करने के लिए पूरक उपायों को लागू करना होगा। सामाजिक सुरक्षा और क्षतिपूर्ति के माध्यम से अल्पकालिक मूल्य आघातों को कम करना होगा। प्रतिकूल सब्सिडियों को सावधानीपूर्वक और चरणबद्ध तरीके से कम करते हुए उन्हें पूरी तरह समाप्त करना होगा। साथ ही समान या प्रगतिशील लाभों के साथ दीर्घकालिक पुनर्निवेश के माध्यम से राजस्व का पुनर्वितरण करना होगा। और आइए अब बात करते हैं अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। जस्टिस क्लॉक्स, ये एक इलेक्ट्रॉनिक साइनेज सिस्टम है। इसे उच्च न्यायालयों के न्यायालय परिसरों में स्थापित किया गया है। ये पहल हितधारकों को न्यायालय से संबंधित प्रमुख मानदंडों के बारे में जानकारी प्रदान करेगी। इसके अलावा ये न्यायालयों से संबंधित डेटा के बारे में पर्याप्त सूचना प्रदान करके लोगों को जागरूक करने का कार्य भी करेगी। अगला टॉपिक है प्रतिस्पर्धा अधिनियम। कोल इंडिया लिमिटेड बनाम भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग मामले में अपने हालिया फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राज्य के एकाधिकार वाली संस्थाओं, सरकारी कंपनियों और सार्वजनिक क्षेत्र के संगठनों को प्रतिस्पर्धा रोधी प्रथाओं में लिप्त होने की अनुमति नहीं दी जा सकती। ये सभी कंपनियां प्रतिस्पर्धा अधिनियम और सीसीआई के दायरे में आती हैं। हाल ही में 2023 प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2022 में संशोधन किया गया। इसके तहत दंड और निपटान प्रणाली से संबंधित अलग अलग प्रावधानों में संशोधन किए गए हैं। सीसीआई के दायरे का विस्तार किया गया है और कुछ कृत्यों को अपराध की श्रेणी से हटा दिया गया है। अगला टॉपिक है समुद्री खाद्य का निर्यात। भारत का समुद्री खाद्य निर्यात वित्त वर्ष 2022-23 में अब तक के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया है। इस क्षेत्रक में वित्त वर्ष 2021-22 की तुलना में मात्रा की दृष्टि से 26.73 प्रतिशत और मूल्य की दृष्टि से 4.31 प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई। भारत ने इस अवधि के दौरान लगभग 17 लाख मीट्रिक टन समुद्री खाद्य का निर्यात किया है, जिसका मूल्य लगभग 8 बिलियन डॉलर है। संयुक्त राज्य अमेरिका भारतीय समुद्री खाद्य का सबसे बड़ा आयातक है। इसके बाद चीन, यूरोपीय संघ और दक्षिण पूर्व एशिया का स्थान है। फ्रोजन झींगा भारत से निर्यातित प्रमुख समुद्री खाद्य है। मात्रा की दृष्टि से कुल समुद्री खाद्य निर्यात में इसकी हिस्सेदारी लगभग 41 प्रतिशत है। राष्ट्रीय अवसंरचना वित्त पोषण और विकास बैंक NABFID ने बॉन्ड्स के अपने पहले निर्गम के माध्यम से लगभग दस हजार करोड़ रुपए जुटाए हैं। नैबफिड यानी राष्ट्रीय अवसंरचना वित्त पोषण और विकास बैंक मुंबई में स्थित है। इसकी स्थापना 2021 में राष्ट्रीय अवसंरचना वित्त पोषण और विकास बैंक अधिनियम 2021 द्वारा की गई थी। नैबफिड का उद्देश्य भारत में अवसंरचना क्षेत्र की दीर्घकालिक वित्त पोषण आवश्यकताओं को पूरा करने पर विशेष ध्यान देना है। इसका संचालन एक निदेशक मंडल करता है। निदेशक मंडल के अध्यक्ष को वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो चुनता है। आपको बता दें कि एफएसआईबी ने बैंक बोर्ड ब्यूरो का स्थान लिया है। इसके अलावा नैबफिड का कार्य दीर्घावधिक अवसंरचना परियोजनाओं के वित्त पोषण के साथ साथ पुनर्वित्त पोषण के लिए एक प्रदाता, मददगार और उत्प्रेरक के रूप में कार्य करना है।
ओपन मार्केट सेल स्कीम। हाल ही में केंद्र सरकार ने ओएमएसएस के माध्यम से चावल और गेहूं की बिक्री को रोक दिया है। सरकार के इस कदम का उद्देश्य खाद्यान्न की कीमतों को नियंत्रित रखना है। भारतीय खाद्य निगम समय समय पर ओएमएसएस के तहत गेहूं और चावल के अधिशेष स्टॉक को बेचता है। ये बिक्री खुले बाजार में ई नीलामी के माध्यम से पूर्व निर्धारित कीमतों पर की जाती है। इसका उद्देश्य विशेष रूप से गेहूं की कमी के मौसम के दौरान खाद्यान्नों की आपूर्ति में वृद्धि करना है। इससे विशेष रूप से उत्पादन में कमी वाले क्षेत्रों में खुले बाजार की कीमतें नियंत्रित रखी जाती हैं। निजी संस्थाएं और राज्य सरकारें दोनों नीलामी में भाग ले सकती हैं। ओपन मार्केट सेल स्कीम उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के तहत आता है। National time release study 2023 report. वित्त मंत्रालय के अधीन केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने नेशनल टाइम रिलीज स्टडी 2023 रिपोर्ट जारी की है। ये रिपोर्ट पत्तन श्रेणी के मुताबिक औसत रिलीज टाइम प्रस्तुत करती है। टाइम रिलीज स्टडी एक प्रदर्शन माप उपकरण है। इसका उद्देश्य कार्गो रिलीज टाइम की मात्रात्मक माप प्रस्तुत करना है। आयात के मामले में कार्गो रिलीज टाइम का मतलब है सीमा शुल्क स्टेशन पर कार्गो के आगमन से घरेलू क्षेत्र क्लियरेंस के लिए उसे भेजने के बीच लगा समय। वहीं निर्यात के मामले में कार्गो रिलीज टाइम का मतलब है सीमा शुल्क स्टेशन पर कार्गो के आगमन से लेकर उसके अंतिम प्रस्थान में लगने वाला समय। एनटीआरएस यानी नेशनल टाइम रिलीज स्टडी का लाभ ये है कि ये राष्ट्रीय व्यापार सुविधा कार्य योजना लक्ष्यों की दिशा में की गई प्रगति का आकलन करने में सहायक है। ये रिलीज टाइम में त्वरित कमी लाने के लिए चुनौतियों की पहचान करने में सहायक है। ऑनलाइन विज्ञापन में भ्रामक डार्क पैटर्न से निपटने के लिए भारतीय विज्ञापन मानक परिषद दिशा निर्देश। डार्क पैटर्न एक अनैतिक ऑनलाइन विज्ञापन तकनीक है। कंपनियां इसका इस्तेमाल उपभोक्ताओं को उत्पादों या सेवाओं को खरीदने के लिए राजी करने के लिए करती हैं। डार्क पैटर्न के लिए अलग अलग शब्दावलियों का यूज किया जाता है, जैसे कि ड्रिप प्राइसिंग। ये एक ऐसा तरीका है जिसमें उत्पाद लागत के अन्य मूल्य पहले नहीं दिखाए जाते हैं। उत्पाद का कुल मूल्य केवल खरीद प्रक्रिया के अंत में या खरीद की पुष्टि के बाद दिखाया जाता है। बेट एंड स्विच की बात करें तो इसके तहत विज्ञापन में वस्तुओं की अविश्वसनीय रूप से कम कीमत दिखाई जाती है, लेकिन खरीद के समय खराब गुणवत्ता वाली वस्तु से उसे बदल दिया जाता है। फॉल्स अर्जेंसी, ऐसा कहना है कि किसी विशिष्ट उत्पाद या सेवा की मात्रा बहुत सीमित है, जबकि वास्तव में ऐसा नहीं होता है। अगला टॉपिक है आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता पहचान, आभा आईडी। हाल ही में सरकार के कोविड 19 टीकाकरण पोर्टल डेटा की कथित हैकिंग की घटना ने आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता पहचान प्रणाली को लेकर सुरक्षा संबंधी चिंताएं पैदा कर दी हैं। आभा आईडी चौदह अंकों की संख्या है। ये विशिष्ट रूप से भारत के डिजिटल स्वास्थ्य सेवा इकोसिस्टम में किसी भागीदार की पहचान करती है। ये लोक स्वास्थ्य कार्यक्रमों से लेकर बीमा योजनाओं तक स्वास्थ्य योजनाओं के सभी लाभों को एकीकृत करता है। ये अलग अलग स्थानों पर एक से ज्यादा पंजीकरण कराने की समस्या का समाधान करके उपचार के समय को कम करता है। ABHA ID Ayushman Bharat digital mission के तहत जारी किया जाता है।
पोक्कली चावल। पोक्कली चावल केरल राज्य में उगाई जाने वाली धान की जैविक किस्म है। ये नमक के प्रति अत्यधिक सहिष्णु है और इसे राज्य के निचले इलाकों में उगाया जाता है। पोक्कली की खेती के लिए उर्वरक या कीटनाशक के उपयोग की जरूरत नहीं होती। इसके लिए विशेष चक्रीय फसल पैटर्न अपनाया जाता है। इसमें धान के अवशेष झींगा पालन के लिए एक आहार के रूप में कार्य करते हैं और झींगा अपशिष्ट भविष्य की खेती के लिए मृदा को उर्वर करते हैं। इसे 2008 में भौगोलिक संकेतक का दर्जा प्रदान किया गया था। M Q nine Reaper drone. रक्षा मंत्रालय के तहत रक्षा अधिग्रहण परिषद डीएसी ने संयुक्त राज्य अमेरिका से 31 US M Q nine Reaper drone की खरीद को मंजूरी प्रदान की है। ये कदम भारतीय सशस्त्र बलों की निगरानी क्षमता को बढ़ाएगा। M Q nine Reaper drone अमेरिकी वायुसेना का मारक क्षमता वाला प्राथमिक मानव रहित हवाई वाहन है। ये पचास हजार फीट की अधिकतम ऊंचाई पर सत्ताईस घंटे से अधिक समय तक हवा में रह सकते हैं। डीएसी सैन्य सामग्रियों के अधिग्रहण पर निर्णय लेने वाला सर्वोच्च निकाय है। इसकी अध्यक्षता रक्षा मंत्री करते हैं। वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक फेलोशिप कार्यक्रम वैभव। केंद्र सरकार ने वैभव फेलोशिप कार्यक्रम की घोषणा की है। इसकी कार्यान्वयन एजेंसी है विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग। वैभव फेलोशिप कार्यक्रम का उद्देश्य विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग, गणित और चिकित्सा डायस्पोरा को सहयोगी अनुसंधान कार्य के लिए भारतीय शैक्षणिक तथा अनुसंधान एवं विकास संस्थानों के साथ जोड़ना है। वैभव फेलोशिप भारतीय मूल के एनआरआई या ओसीआई या पीआईओ के ऐसे उत्कृष्ट वैज्ञानिकों या प्रौद्योगिकीविदों को प्रदान की जाएगी जो अपने प्रवास देशों में अनुसंधान गतिविधियों में संलग्न हैं।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।